हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार। तो इसकी प्रॉपर रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी कि मैं इसे कैसे बनाऊंगी। इससे पहले जब मैंने थोड़ा सा गाजर और हरी मिर्च का अचार बनाया था, तब बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि इसकी प्रॉपर रेसिपी शेयर कीजिए। तो हरी मिर्च को मैंने एक डेढ़ घंटा पहले धो के और इसको सुखा दिया था। अब इसका पानी बिल्कुल अच्छे से सूख गया है तो मिर्च मैंने काट दी हैं। इसमें से मैंने दो बार चाकू निकाल दिया है तो एक मिर्च के जो है चार हिस्से हो गए हैं और बिल्कुल अलग-अलग नहीं किया है, उसको ऐसे ही छोड़ दिया है। और साथ के साथ अब मैं गाजर छील देती हूँ। ढाई किलो मैंने गाजर ली हैं, तो अभी इनको छील के और पानी से मैं इनको बिल्कुल अच्छे से वॉश कर दूँगी। और तीन मैंने मूली ली हैं, मूली थोड़ी सी काफ़ी बड़ी बड़ी हैं तो इनको भी मैं छील लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, गाजर मूली को मैंने छील के और अच्छे से धो लिया है और अब मैं इनके पतले पतले से और थोड़े लंबे लंबे से पीसेज काट लेती हूँ। जो हम पीस काटेंगे, लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकती हैं, कम या ज़्यादा जितनी आपको पसंद हो, लेकिन मोटे ज़्यादा नहीं काटने हैं। थोड़े से जितने पतले होंगे उतना ही इसमें नमक और मसाले का स्वाद अच्छा आएगा। और मोटे हो जाते हैं तो खाने में अचार इतना अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि उसमें नमक अच्छे से नहीं जा पाता है। इसलिए आप लंबे चाहे जितने मर्जी काट लीजिए, लेकिन मूली और गाजर के पीस इस तरह से थोड़े से पतले पतले से काट लीजिए। तो अभी मैं ये सारे काट लेती हूँ। तो अब मैंने हरी मिर्च और मूली को तो अंदर छाँव में ही रख दिया है और जो हमारी गाजर हैं इनको ले जाकर मैंने बाहर धूप में फैला दिया है, क्योंकि जो हमारा गाजर का अचार है जब हम बनाते हैं तो इसको दो से तीन घंटे के लिए धूप लगवानी ज़रूर होती है। तो इसलिए मैं इसको दो से तीन घंटे के लिए सुखा देती हूँ और फिर हम इसका अचार मिक्स करेंगे।
तो चलिए फ्रेंड्स, गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार मिक्स कर लेते हैं। वैसे मैंने कल तैयारी की थी अचार बनाने की, लेकिन कल सब काम करते करते मैं काफ़ी लेट हो गई थी और गाजर काट के धूप में सुखाई तो पाँच दस मिनट के बाद ही धूप चली गई, छाँव आ गई। तो फिर मैंने सारी चीज़ें ऐसे ही ढक के रख दी थी और आज गाजर को मैंने कम से कम ढाई से तीन घंटे की धूप लगवा दी है। तो ये देखिए, गाजर हमारी अचार बनाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गई हैं। और अगर हम गाजर को काट के और साथ के साथ इसमें मसाला मिक्स कर देते हैं तो हमारा अचार जल्दी से ख़राब हो जाता है।
और जब हम गाजर को धो के, काट के और इस तरह से दो तीन घंटे की धूप लगवा देते हैं, तब ये इस तरह से सूखी सूखी हो जाती है और ये अचार हमारा लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। तो इसलिए अगर आप भी गाजर मिर्च का अचार बनाना चाहती हैं तो दो तीन घंटे की धूप इनको ज़रूर लगवा दीजिए ताकि आपका अचार ख़राब ना हो। तो गाजर हमारी तैयार हो गई हैं और इसी तरह से हरी मिर्च का भी अचार बनाना हो तो मिर्च को धो के और पहले इनको सुखा लेना है। जब इनका पानी बिल्कुल अच्छे से सूख जाए उसके बाद इस तरह से इसमें चार कट लगा देने हैं और अचार बनाने से कम से कम तीन चार घंटे पहले मिर्च में कट लगा के रख देना है। इससे क्या फ़ायदा होता है कि जो मिर्च ऐसी होती है कि हमारे अचार को ख़राब कर देगी, काटने के बाद एक दो घंटे के बाद ही उसके बीज काले पड़ने शुरू हो जाएंगे। तो जिस मिर्च के बीज काले पड़ जाएं उसको उसमें से हटा दीजिए, नहीं तो सारे अचार को वो ख़राब कर देगी। तो आप देख सकते हैं मिर्च इस तरह से बिल्कुल सफ़ेद हैं और इस तरह से हो जाएगी। देखिए जैसे ये वाली है, इसके बीज काले पड़ गए हैं तो इसको इसमें से हम हटा देंगे। और सारी मिर्चों को इसी तरह से चेक कर लेना है, जिस किसी मिर्च के बीज काले पड़े हों उसको निकाल दीजिए, तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। क्योंकि मैंने बहुत सी बहनों से सुना है कि हम मिर्च का अचार बनाते हैं तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। उसका मेन कारण यही होता है कि एक तो जैसे धो के रखी हैं उनको अच्छे से सुखाया ना हो, उनमें थोड़ी बहुत पानी की नमी होगी तब वो अचार ख़राब हो सकता है। या पानी भी सुखा दिया हो तो काट के और साथ के साथ जब उसमें मसाला मिक्स कर देते हैं तब वो अचार जल्दी ख़राब होता है। तो इसलिए जब भी आपको अगर अकेली मिर्च का भी अचार बनाना हो तो कम से कम तीन घंटे चार घंटे पहले इसमें कट लगा के रख दीजिए। जो भी मिर्च ऐसी लगे कि इसके बीज काले पड़ गए हैं, मसाला मिक्स करते टाइम उसको हटा दीजिए। तो मिर्च तैयार हो गई हैं और मूली बिल्कुल ऑप्शन है, अगर आप चाहो तो इसमें मिक्स कर सकते हैं, नहीं चाहो तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं। तो मेरा मन किया कि मैं थोड़ी सी इसमें मूली भी डाल देती हूँ। तो मूली को भी अगर अचार में मिक्स करना हो तो मूली को छील के और इसके इस तरह से पीस काट लेने हैं। इसको धूप में नहीं सुखाना है, बिल्कुल खुला खुला करके और इसको फैला देना है। चाहो तो किसी कपड़े पर फैला दीजिए या किसी बर्तन में फैला दीजिए, इसमें हवा लगती रहे। तो इसकी भी जो ये पीस होते हैं थोड़े से सूखे सूखे हो जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें इसमें तैयार हो गई हैं और यहाँ पर मैंने एक कटोरी नींबू का रस निकाल लिया है। और एक होता है हम नींबू को डायरेक्ट अचार में निचोड़ देते हैं, ऐसा नहीं करना होता है अचार बनाते टाइम, क्योंकि नींबू के जो छोटे-छोटे से दाने होते हैं नींबू के, जो उसके अंदर गुद्दा सा होता है, अगर वो अचार में चला जाता है तो हमारा जो अचार होता है वो जल्दी से गलना शुरू हो जाता है। इसलिए अचार में जब नींबू डालना हो तो छलनी से नींबू के रस को छान लीजिए। तो मैंने ये एक कटोरी नींबू का रस छलनी में छान के और तैयार कर लिया है। अब इसमें मसाला क्या-क्या डालना है वो मैं आप सबको दिखा देती हूँ।
तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने ली है ये राई, और राई आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकती हैं। तो मैंने अंदाजे से ही ली है, ये छोटी सी कटोरी है तो आधी कटोरी मैंने राई ली है। छोटी इलायची है तो चार से पाँच मैं इसमें छोटी इलायची डालूँगी। और ये है काली सरसों, तो इसमें मैं जैसे टेबल स्पून होती है छोटी चम्मच, दो चम्मच इसमें मैं काली सरसों डालूँगी। और ये है पीली सरसों। पीली सरसों आपका मन करे तो लीजिए, आपका मन करे तो इसको रहने दीजिए, लेकिन मैं अचार में डाल देती हूँ क्योंकि पीली सरसों से भी अचार का स्वाद काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। तो मैं कम से कम एक से डेढ़ चम्मच ये पीली सरसों इसमें डाल दूँगी। तो राई हो गई है, काली सरसों, पीली सरसों। और सौंफ क्या होता है, अगर हम ज़्यादा भी डाल देते हैं तो भी ये तो खाने में काफ़ी अच्छी लगती है। तो मैंने लगभग इसमें एक कटोरी सौंफ ली है और एक कटोरी मैंने ये साबुत धनिया लिया है। इन सारे मसालों को मैंने बिल्कुल साफ़ कर लिया है। अब मैं इनको हल्का सा रोस्ट कर लेती हूँ और फिर मैं इसको मिक्सी में पीस लूँगी। तो हल्का सा रोस्ट करने से क्या होता है कि मसाले में जो नमी होती है वो निकल जाती है, हमारा अचार काफ़ी लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है और इसका जो स्वाद है वो भी बढ़ जाता है। तो अभी मैं एक बार इसको रोस्ट कर लेती हूँ और इसको भूनना नहीं है, सिर्फ रोस्ट करना है, हल्का सा सेक लेना है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं और साथ में मैंने इसमें दो चम्मच मेथी दाना ऐड किया है। मेथी दाना आप चाहो तो इसमें डाल लीजिए, आपका मन करे तो इसे अवॉइड कर दीजिए। मैं जब भी मिर्च का या गाजर का अचार बनाती हूँ तो इसमें मेथी दाना ज़रूर ऐड करती हूँ, क्योंकि मेथी दाना हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए मेथी दाना मैं डाल देती हूँ। और ये देखिए हल्का सा ये रोस्ट हो गया है, क्योंकि इसमें हल्की सी खुशबू आ जाएगी जब ये थोड़ा थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। इसको हमें भूनना नहीं है, बस इसी तरह से हल्का सा रोस्ट कर लेना है। और अब मैं इसको मिक्सी में डाल के और इसको पीस लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले को मैंने पीस लिया है और अब मैं जितनी अचार में हल्दी की ज़रूरत है उतनी हल्दी को थोड़ी सी आंच लगवा देती हूँ ताकि हल्दी का कच्चापन भी निकल जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो छोटी चम्मच है, लगभग मैंने ये दो चम्मच हल्दी ली है। तो इसको अब मैं हल्का सा सेक लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हल्दी हमारी सिक चुकी है और इसको ज़्यादा नहीं सेकना है, बस हल्का सा ही सेकना है। इसमें थोड़ी सी आपको खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, नहीं तो अगर ज़्यादा भून लेंगे तो हल्दी बिल्कुल काली हो जाएगी और कड़वापन आएगा, इसलिए हल्का सा ही इसको सेकना है। और अब इसको भी मैं अपने इसी मसाले में ऐड कर देती हूँ। तो चलिए अब अचार को मिक्स कर लेते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, अचार को मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, ढाई किलो मैंने ये गाजर ली थी। तो कुछ थोड़ा सा अचार मैं इसमें से बनाऊंगी बिना मिर्च वाला अनुज के लिए। तो थोड़ी सी गाजर इसमें से मैं रख लूँगी कि उसके लिए मैं बिना मिर्च का अचार मिक्स कर दूँगी। और आधा किलो मैंने मिर्च मंगवाई थी, तो ये भी मैं इसी में डाल देती हूँ। और तीन मूली थी बड़े साइज़ की, ये मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ। और इसमें मैं मिर्च नहीं डालूँगी, बाकी सारी चीज़ें डाल दूँगी। और अब ये जो मसाला है, जितनी गाजर मैंने अलग की हैं बिना मिर्च के लिए, उसके लिए बचा लूँगी मसाला और बाकी का मसाला इसी में मैं ऐड कर दूँगी। तो ये जो हम मसाला बनाते हैं, ये स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा हम डाल सकते हैं। किसी को मसाला कम पसंद होता है, किसी को ज़्यादा पसंद होता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें मिक्स हो गई हैं। और अब इसमें हम डालेंगे काला नमक। और जैसे हमने तो इसमें हरी मिर्च डाल दी है, अगर आप प्रॉपर गाजर मूली का अचार बनाती हैं तो लाल मिर्च का पाउडर डाल सकती हैं। और कलर के लिए डालना चाहो तो जो रंग वाली कश्मीरी मिर्चें होती हैं वो आप डाल सकती हैं। तो ये मैंने डाला है इसमें काला नमक। और काला नमक अचार के स्वाद को बढ़ाता है, हमारे पेट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन इससे जो हमारा अचार होता है वो इतना नमकीन नहीं होगा। इसलिए अब मैं इसमें डालूँगी सेंधा नमक। तो स्वाद के अनुसार अब इसमें हम नमक डाल देंगे। और नमक का तो ये भी होता है कि हम इसको मिक्स करने के बाद और जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसको चख के भी दे सकते हैं। अगर कम लगेगा तो हम इसमें थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं, लेकिन हद से ज़्यादा कम नमक अचार में नहीं होना चाहिए, क्योंकि अचार में जब नमक कम होता है तो हमारा अचार जल्दी ख़राब होता है। तो अब इसमें हम ये नींबू का रस डाल देंगे और इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसको मिक्स कर लेती हूँ एक बार। और मिलाते टाइम अगर नींबू का रस इसमें कम लगेगा तो मैंने अभी बचा के रखा हुआ है, बाकी का भी डाल दूँगी। तो अब इसको मैं एक बार अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और फिर देख लेंगे इसको चख के, किसी भी गाजर को उठा के खा के देख लेना है कि अगर नमक कम लगे तो दोबारा डाल देंगे, अगर सही हो तो इतने में ही चल जाता है। तो फ्रेंड्स, ये अचार हमारा बनके तैयार हो गया है। तो ये देखिए, थोड़ा सा तो मैंने अनुज के लिए अलग से बना दिया है, सिर्फ गाजर का अचार है ये। तो इसको मैं अलग छोटे से डिब्बे में भर के रख दूँगी। और ये हम सब के लिए हो गया है गाजर, मूली और हरी मिर्च का अचार। ये अब काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होगा। तो अचार हमारा बन के तैयार हो गया है। आप सबको ये रेसिपी कैसी लगी आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और गाजर, मूली, हरी मिर्च का अचार इस तरह से ज़रूर बनाकर खाइएगा, बहुत ही यम्मी लगता है। और जैसे आप इसमें जो फूल गोभी होती है, अगर उसे भी मिक्स करना चाहो तो तरीका उसका भी यही सेम होता है। फूल गोभी को पहले गुनगुने पानी में बिल्कुल अच्छे से अलग अलग उसके पीस बना कर उनको धो लेना है और फिर उनको बिल्कुल अच्छे से सुखा लेना है। उसके अंदर पानी की नमी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, चाहे भले ही एक दिन की जगह दो दिन का टाइम लग जाए, लेकिन उनको बिल्कुल सुखा लेना है। और जब उसके अंदर पानी बिल्कुल सूख जाए तब आप उसे भी इस अचार में मिक्स कर सकती हैं। उसका अचार भी बहुत ही यम्मी लगता है। तो फ्रेंड्स, और कुछ कमेंट्स थे कि जो मैं बेटे के लिए पेठे का जूस बना रही हूँ वो बताइए कैसे बनता है। तो कल के ब्लॉग में शेयर करूँगी, जब मैं बेटे के लिए जूस बनाऊँगी तो आप सबके साथ शेयर कर दूँगी। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय।